हेलो गाइज, मेरा नाम रवीश है। आज हम बात करेंगे top ten cool smartphone accessories के बारे में। इससे पहले मैंने लैपटॉप एक्सेसरीज से रिलेटेड वीडियोस भी क्रिएट किया है, आप वो भी जा करके चेक कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे स्मार्टफोन परचेस करने के टाइम पे कौन सा ऐसा एक्सेसरीज है जो आपको ज़रूर परचेस करना चाहिए। तो उसमें से मैंने टेन आपको जो है ऑप्शन बताऊंगा वन बाई वन करके। सबसे पहले बात की जाए Fast Charger के बारे में। जब भी आप स्मार्टफोन परचेस करते हैं तो आप Fast Charger जो है, मैक्सिमम जितने भी स्मार्टफोन्स आ रहे हैं उसमें तो Fast Charger होते हैं, लेकिन आप फ्लैगशिप डिवाइस अगर परचेस करेंगे तो उसमें आपको Fast Charger नहीं मिलता है। अभी ट्रेंड आ गया है ऐसा कि सिर्फ आपको फ़ोन ही मिलता है, Fast Charger नहीं मिलता। तो आप एंकर का ले सकते हैं, 65 वॉट का Fast Charger आता है जिसमें फोर फोर पोर्ट का ऑप्शन है। आप उसमें लैपटॉप भी चार्ज कर सकते हैं, फ़ोन भी चार्ज कर सकते हैं और टैबलेट वगैरह भी चार्ज कर सकते हैं। जो उसका डिज़ाइन है वो काफ़ी अल्ट्रा स्लिम है। और इसके अलावा अगर बात की जाए फास्ट वायरलेस चार्जिंग के बारे में, तो आपका फास्ट वायरलेस चार्जिंग जो है आपका बी लिंक का आता है फास्ट वायरलेस चार्जिंग, और चार्जिंग पैड जैसा रहता है। 15 वॉट आप दोनों तरफ चार्ज कर पाएंगे, अपने फ़ोन को भी 15 वॉट चार्ज कर पाएंगे और उसके अलावा जो दूसरा फ़ोन होगा या जो दो दूसरा एक्सेसरीज होगा उसको भी चार्ज कर पाएंगे। इसके अलावा Car Charger भी आता है, फास्ट Car Charger भी आपको परचेज़ करना चाहिए। शाओमी का काफ़ी अच्छा आता है, स्टैंड भी होता है साथ में, ट्वेंटी वॉट का फास्ट चार्जिंग आपको देता है, वायरलेस होता है। वैसे Car Charger की बात करेंगे तो आपको 49 दिरहम का छोटा ऑप्शन भी है, उसमें वायर लगा करके ईजिली आप चार्ज कर सकते हैं। 18 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ मिलता है। अगर आप स्टैंड के साथ परचेस करना चाहते हैं तो शाओमी का 20 वॉट के साथ आता है वायरलेस चार्जर। आप स्टैंड में लगाएंगे तो आपका फ़ोन वायरलेस चार्ज भी होगा, वगैरह लगाने का ऐसा कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट एक्सेसरीज़ की बात की जाए तो टेम्पर्ड ग्लास। जब भी आप फ़ोन परचेस करते हैं तो उसके ऊपर प्रोटेक्टर ग्लास नहीं लगा रहता है, तो आप उसको टेम्पर्ड ग्लास से जो है कवर कराएं, ताकि जब भी नेक्स्ट टाइम आपका फ़ोन जब गिरे तो आपका प्रोटेक्टेड रहे, टूटे ना स्क्रीन, क्योंकि बहुत महंगा स्क्रीन आता है। क्योंकि जो मेन फ्लैगशिप डिवाइसेस जितने भी आते हैं उसका जो मेन प्राइस होता है वो तो स्क्रीन का ही होता है। तो टेम्पर्ड ग्लास जो है मैंने जब भी ऑनलाइन चेक किया तो अलग अलग ब्रांड का मैंने देखा, जिसमें से आप अपने इच्छा अनुसार चॉइस करके जो है यूज़ कर सकते हैं, लेकिन टेम्पर्ड ग्लास ज़रूर लगाएं। टेम्पर्ड ग्लास लगाने से आपका फ़ोन का स्क्रीन जो है प्रोटेक्ट हो जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट एक्सेसरीज़ की बात की जाए तो Back Cover. बहुत सारे ऐसे फ़ोन्स हैं जिसमें Back Cover आपको पहले से ही मिलता है, मिड रेंज के फ़ोन हो चाहे आपके फ्लैगशिप डिवाइसेस हो। मैंने देखा जब फ़ोन का आप पैकेट ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको Back Cover मिलेगा, इसके अलावा आपको फ़ोन मिलेगा। तो बहुत सारी कंपनियां हैं जो Back Cover पहले से ही दे रही हैं, लेकिन कुछ ऐसे फ्लैगशिप डिवाइसेस हैं, एप्पल की बात की जाए, सैमसंग की बात की जाए, तो वो Back Cover आपको प्रोवाइड नहीं करती हैं। तो आप जो है ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं, ऑफलाइन भी ले सकते हैं। Back Cover जो है लेने से जब भी आपका फ़ोन गिरेगा, फॉल डाउन होगा, तो आपका जो है प्रोटेक्ट हो जाएगा Back Cover होने की वजह से, आपका स्क्रीन नहीं टूटेगा या जो पीछे का ग्लास है वो भी नहीं टूटेगा। इसके अलावा नेक्स्ट एक्सेसरीज की अगर बात की जाए तो Power Bank बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके अगर आप वायरलेस Power Bank लेते हैं तो। अगर आपका फ्लैगशिप डिवाइस है, वायरलेस Power Bank ले रहे हैं तो ईजिली आप Power Bank के ऊपर रख करके यूज़ कर सकते हैं, वायर लगाने का लफड़ा नहीं है। लेकिन अगर आप मिड रेंज फ़ोन यूज़ कर रहे हैं फिर भी आप एंकर का या शाओमी का ले सकते हैं, काफ़ी स्लिम डिज़ाइन के साथ आता है और लाइट वेट होता है, अपने पॉकेट में आप रख करके ईजिली यूज़ कर सकते हैं। और Power Bank बहुत ज़रूरी है क्योंकि बैटरी बैकअप जो है, आप कितना भी फ्लेक्सिबल डिवाइस ले लें, फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी बोलते हैं, लेकिन वो आधे दिन से ज़्यादा चलता नहीं है। मैं खुद भी यूज़ करता हूँ, मेरा आधा दिन पूरा दिन ही फ़ोन ऑन रहता है और मेरा आधा दिन से ज़्यादा कभी भी नहीं चलता है, मुझे Power Bank यूज़ करना ही पड़ता है, मेरा हैवी यूजेज है। Power Bank ज़रूर आप लें। वायरलेस Power Bank की बात की जाए तो उसमें भी दो ऑप्शन है, एंकर के भी मैंने देखे काफ़ी अच्छे आ रहे हैं और शाओमी में भी आपका ऑप्शन है, आप टेन थाउजेंड एम एच का लेंगे, लाइट वेट है, काफ़ी अच्छा भी है, वायरलेस है, उस Power Bank के ऊपर ही फ़ोन को रखेंगे ईजिली चार्ज हो जाएगा। एक Smartphone Accessories की अगर बात की जाए तो Wireless Earbuds, जब भी आप फ़ोन को परचेस करेंगे तो फ़ोन के साथ तो Wireless Earbuds आता नहीं है, ट्रैवल करने के टाइम पे बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। खास करके जो आजकल जे बी एल और सोनी के ईयरबड्स आ रहे हैं वो मतलब साउंड क्वालिटी भी मच बेटर है। तो आप जो है शाओमी का भी देख सकते हैं, जाबरा का भी देख सकते हैं, लेनोवो भी है अगर आप थोड़ा सस्ते में लेना चाहते हैं तो। Wireless Earbuds ज़रूर लें जब भी आप फ़ोन परचेस करते हैं तो आज के टाइम में बहुत ज़्यादा आपके काम आएगा। और इसके अलावा Bluetooth Speakers, आप अगर म्यूज़िक थोड़ा लाउड सुनना पसंद करते हैं तो Bluetooth Speakers ले सकते हैं। जे बी एल और सोनी दो ऑप्शन मैं आपको दूंगा, दोनों में से कोई एक अच्छा Bluetooth Speakers देख करके लें, उसका Bluetooth Speakers काफ़ी अच्छा आता है। नेक्स्ट एक्सेसरीज़ की अगर बात की जाए तो Phone Holder, जब भी आप फ़ोन परचेस करते हैं और स्पेशली आप अगर कार में यूज़ करना चाहते हैं तो कभी-कभी हम लोग को गूगल मैप पे जो है मैप देखना रहता है, तो आप जो है शाओमी का ले सकते हैं। शाओमी का काफ़ी अच्छा होल्डर आता है, वायरलेस चार्ज भी हो जाएगा। अगर वायर भी आप लगा के चार्ज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं ईजिली, और काफ़ी अच्छा है, पोर्टेबल है, स्मॉल साइज़ है और वायरलेस का भी ऑप्शन है, वायर लगा के भी चार्ज कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन होता है। स्पेशली जो Phone Holder होता है वो कार में यूज़ करने के लिए होता है, तो मैं बोलूँगा अगर आपके पास कार है तो ये एक्सेसरीज ज़रूर लें Phone Holder करके। ब्रांड अपने हिसाब से आप चेक कर सकते हैं, ऑनलाइन भी ले सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सस्ता लेना है या थोड़ा महंगा लेना है तो ब्रांड अपने हिसाब से आप ऑनलाइन चेक करके ले सकते हैं। नेक्स्ट एक्सेसरीज की बात की जाए तो Fast Charging Cable, बहुत सारे लोग जो है Fast Charger ले लेते हैं, Power Bank आता है वो भी आजकल फास्ट चार्ज करने लगा है, लेकिन जो वायर है वो लोकल जाके मार्केट से परचेस कर लेते हैं जो कम पैसे का आता है। ऐसा कभी भी ना करें क्योंकि जो आपका Fast Charger है वो तभी फास्ट चार्ज करेगा जब आपका वायर जो है कैपेबल होगा उसको डिलीवर करने के लिए करंट। चार्जिंग केबल में भी थोड़ा इन्वेस्ट करें, जब चार्जर आप थोड़ा परचेस कर ही रहे हैं महंगा वाला तो थोड़ा वायरिंग भी जो है उसका थोड़ा महंगा लें। जो आपका Fast Charging Cable होता है स्पेशली Fast Charger के लिए जो बना होता है वो आप लें, ज़्यादा फर्क नहीं होता है, आप फाइव दरम या टेन दरम का एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा। इसके अलावा नेक्स्ट एक्सेसरीज की बात की जाए तो MicroSD Cards, बहुत सारे फ्लेक्सी डिवाइस ऐसे आ रहे हैं जिसमें एक्सटर्नल माइक्रो एसडी लगाने का ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपके पास अगर फ़ोन है जिसमें आप माइक्रो एसडी लगा सकते हैं तो आप ज़रूर माइक्रो एसडी परचेस करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मीडिया फाइल्स होते हैं, सॉन्ग्स होते हैं जो आप एसडी कार्ड में रखेंगे वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। सैनडिस्क का ले सकते हैं, सैमसंग का भी ले सकते हैं, उन लोग का स्पीड काफ़ी अच्छा होता है।
External Storage की बात की जाए तो OTG प्रीफर कर सकते हैं। OTG जो है आपका ऑन द गो दो ऑप्शन होता है, उसमें टाइप सी का भी आता है और एक तरफ निकालेंगे तो टाइप सी रहेगा, दूसरे तरफ देखेंगे तो आपका टाइप ए रहेगा। अभी जो है बहुत सारे अलग अलग तरह के OTG आ रहे हैं मार्केट में, देखकर अपने इच्छा अनुसार जो भी आपका प्रीफ्रेंस है, जो भी आपका मोबाइल में पोर्ट है, उस हिसाब से आप OTG परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट एक्सेसरीज की बात की जाए तो Selfie Sticks या Tripod. जब भी कभी आप बाहर मार्केट में जाते हैं और उस वक्त जो है आप कोई वीडियो क्रिएट करते हैं या फ़ोटोज़ वगैरह लेते हैं तो Selfie Sticks आपके बहुत काम आएगा। या आप Tripod लेते हैं तो एक स्थान पर रख करके आप वीडियो बना सकते हैं। तो Tripod और Selfie Sticks ज़रूर लें। Xiaomi ब्रांड का मैं आपको प्रीफर करूँगा। वैसे ऑनलाइन आप चेक करेंगे तो बहुत सारे अलग अलग ब्रांड के हैं, वहाँ पे भी जाके आप ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ Xiaomi का लेंगे, बट हाँ Xiaomi का जो है जिस हिसाब से प्राइस होता है उस हिसाब से क्वालिटी काफ़ी जेन्युइन होता है। तो मैं खुद भी Xiaomi का यूज़ करता हूँ। Xiaomi का आप लेंगे तो ले सकते हैं। एक्सेसरीज़ की बात की जाए तो Smartphone Video Rig करके आता है, एक स्टैंड जैसा होता है, उसमें आप बीच में जो है फ़ोन लगा दें और ऊपर जो है माइक लगा के यूज़ कर सकते हैं, या छोटा जो आप एलईडी बल्ब है वो भी लगा के यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है Bluetooth कैमरा शटर बटन आता है, जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ शटर बटन। आप फ़ोन से वीडियो क्रिएट कर रहे हैं या कैमरे से कर रहे हैं तो शटर बटन का ब्लूटूथ से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। स्पेशली फ़ोन के लिए होता है, आप फ़ोन में ईजिली कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। आपके लिए काफ़ी हैंडी हो जाता है। आप जब चाहें आप बटन ऑन करें, जब चाहे बटन ऑफ करें। इस तरीके के जो मैंने आपको टेन एक्सेसरीज जो मैंने आपको बताया वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। मोबाइल परचेस करने के टाइम पे अगर आप ये टेन एक्सेसरीज परचेस करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके काम ही आएगा। इसी तरीके के हेल्पफुल कंटेंट मैं क्रिएट करते रहता हूँ। मेरा जो कंटेंट है वो अगर आपको पसंद आता है तो उसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से नेक्स्ट टाइम जब भी मैं वीडियो क्रिएट करके अपलोड करूँगा तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang, bang. Bang.